हाय एवरीवन, आप सबको फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्त देखिए, मेरे पास एक H P LaserJet M one zero zero five का प्रिंटर है। ओके, इसमें जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है कि पेपर पिकअप नहीं कर रहा था, इसीलिए कि कार्ट्रिज का जो सेंसर है वो सेंसर टूट गया था। ठीक है, इसीलिए मैंने ऑनलाइन से उसको ऑर्डर किया था। अभी मेरे पास वो प्रोडक्ट अवेलेबल है, तो मुझे क्या करना है कि इसको इस प्रिंटर से इंस्टॉल करना है। ओके, तो देखिए ये CARTRIDGE SENSOR है। ओके, आज हम इस वीडियो पे डिस्कस करेंगे कैसे cartridge sensor M one zero zero five H P LaserJet printer के साथ इंस्टॉल किया जाता है। चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करना है कि सबसे पहले बैक साइड में CARTRIDGE SENSOR का जो कवर है उसको रिमूव करना है। ओके, आपको यहाँ पे क्या है कि एक स्क्रू ड्राइवर ज़रूरत होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक स्क्रू है, दूसरा यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे। ठीक है, इसको रिमूव करना है। ठीक है, मैंने ऑलरेडी कर चुका हूँ। इसके बाद ऐसे ही उसको रिमूव करना है, उसका जो कवर है ऐसे ही रिमूव करना है easily. Okay, right side corner पे देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे CARTRIDGE SENSOR को इंसर्ट करना है। ओके, इस दोनों पॉइंट के अंदर उसको सेट करना है, सिंपल, और कुछ नहीं इसमें। ओके, तो सबसे पहले क्या करना है कि प्रिंटर से कार्ट्रिज को रिमूव करना है सबसे पहले। ओके, मैं यहाँ पे ऑलरेडी कार्ट्रिज को रिमूव कर चुका हूँ। ऐसे ही आपको रिमूव करना है कार्ट्रिज प्रिंटर से, ऑलरेडी मैंने कर चुका हूँ। अगर आपका कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा रिप्लाई करने के लिए। ऐसे ही रिमूव करना है कार्ट्रिज को, नहीं तो इसमें थोड़ा प्रॉब्लम होगा CARTRIDGE SENSOR को इंसर्ट करने के लिए। देखिए यहाँ पे CARTRIDGE SENSOR को आपको ऐसे ही पकड़ना है, ऐसे ही पकड़ना है, फिर इसके अंदर इंसर्ट करना है। देन यहाँ पे क्या करना है कि स्लोली पुश करना है आपको। यहाँ पे ध्यान से आपको इंसर्ट करना है, नहीं तो ये भी टूट सकता है। अगर आपका कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा रिप्लाई करने के लिए। ओके, अभी इसको थोड़ा सेट करना है, अभी सेट नहीं हुआ।
सिंपली इसको ऐसे ही सेट करना है। ओके, देखिए देखिए अभी मेरा जो CARTRIDGE SENSOR है परफेक्टली सेट हो चुका है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, इससे ही आपको कार्ट्रिज का जो सेंसर है सेट करना है या इंसर्ट करना है। फिर देखिए इसमें और भी सेंसर है, जैसे कि पेपर सेंसर, यहाँ पे एक CARTRIDGE SENSOR है, ठीक है, दोनों सेंसर परफेक्टली वर्क करना चाहिए। ओके, अगर पेपर सेंसर ख़राब है तो फिर क्या होगा कि पेपर पिकअप नहीं होगा, प्रिंटर प्रॉब्लम शो होगा कि पेपर का जो सेंसर है वो ख़राब है या वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है।